Welcome back guys, स्वागत है आपका एक बार फिर से MSc maths क्लासेस के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज 21 सितंबर था, topology का MSc maths previous year वालों का पेपर था। आपकी काफ़ी रिक्वेस्ट के बाद मैंने topology की एक यूनिट की क्लास आपको प्रोवाइड करवाई थी और मैंने एक यूनिट के आपको नोट्स प्रोवाइड करवाए थे। जो यूनिट मैंने अपने लेवल पर करवाई थी वो थी यूनिट नंबर फिफ्थ, और एक यूनिट जिसके मैंने आपको नोट्स प्रोवाइड करवाए थे जो एक आपके लिए सरप्राइज़ रखा गया था सिर्फ एक घंटे के लिए, उसमें मैंने आपको यूनिट फर्स्ट के पीडीएफ जो है वो दी थी। तो जो मैंने आपको बताया था वैसा ही हुआ है। अब आपको यकीन करने के लिए, आपको यकीन दिलाने के लिए मुझे आपके लिए ये एनालिसिस जो है लेकर के आना पड़ रहा है, क्योंकि हुआ क्या था कि जब मैंने यूनिट फिफ्थ की क्लास अपलोड करी थी उस टाइम पर किसी ने डिसलाइक दिया था। अब मैं उस डाई उस डिसलाइक का जो है वो जवाब देने के लिए आया हूँ। और अगर आप में से, मैंने उस टाइम पर आपको ये भी कहा था कि अगर जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसमें से क्वेश्चन नहीं आता है उस टाइम पर आकर के आप मेरे को डिसलाइक दे जाना, ठीक है। तो अब उसमें मेरी कोई गलती नहीं है कि आपको कुछ याद ना रहा हो एग्जाम में, आपका पेपर ख़राब हुआ हो, कोई भी स्थिति आपके साथ हो सकती है, उसकी मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है। मैं आपको वेल प्रूफ जो है यहाँ पर बताने वाला हूँ कि कितने नंबर क्लास थी, क्या था और क्या नहीं था। ओके, देखो ज़रा अब ये सबसे पहले जो है आपके सामने यूनिट फिफ्थ है, क्योंकि हमने यूनिट फिफ्थ को ही पढ़ा था, राइट है। तो ये है क्वेश्चन नंबर नाइन ए, ये है नाइन बी पार्ट, ये है टेन ए पार्ट और ये है टेन बी पार्ट। आ गया समझ में? अब देख लो, सबसे पहले मैं बात करूंगा क्वेश्चन नंबर टेन की, क्योंकि मैंने आपको ये कहा था कि मैं आपको यूनिट फिफ्थ में आठ इंपॉर्टेंट थ्योरम करवा रहा हूँ, आप ये पढ़ के चले जाते हैं तो आपके बीस मार्क्स इजीली कैरी हो जाएंगे। कहा था नहीं कहा था? सबसे पहले आप देखिए question number ten A, define connected space. Connected space का मतलब यहाँ पर जो अपना पहली क्लास जो है जिसमें मैंने आपको डेफिनेशन बताई थी कनेक्टेड टोपोलॉजिकल स्पेस की, दो नंबर मिल गए क्या। उसके बाद में है prove that the union of any arbitrary of connected sets have a non empty intersection is connected. Theorem number four, जो आपकी थ्योरम नंबर फोर है क्लास में, जो थ्योरम नंबर फोर है, पहली क्लास में मैंने आपको चार थ्योरम, दो मोस्ट इंपॉर्टेंट डेफिनेशन करवाई थी। पहला क्वेश्चन दस नंबर का पहली क्लास से आ गया है, चेक कर लेना जा करके। मैं ये नहीं बोल रहा कि आप इस पर भी बिलीव करें, आप जो मैंने क्लास आपको प्रोवाइड करवाई उस पर जाके चेक करना। बी पार्ट पर आते हैं, prove that a topological space X two is locally connected. सबसे पहले आपको यहाँ पर लोकल कनेक्टेड की डेफिनेशन बतानी थी, बता सकते थे, मैंने बताई थी आपको। उसके बाद में यहाँ पर जो लोकल कनेक्टेड तक है, इसमें आपको क्या करना था, थ्योरम नंबर अपनी जो फाइव है, थ्योरम नंबर फाइव जो अपनी क्लास सेकंड में है, क्योंकि मैंने आपको तीन क्लासें प्रोवाइड करवाई थी यूनिट फिफ्थ की, हालांकि वैसे तो मैंने आपको क्लासें प्रोवाइड करवाई थी टोटल एट, नहीं सिक्स करवाई थी।
ओके, तो ये जो है थ्योरम नंबर फाइव जो मैंने आपको पढ़ाई थी, ये पार्ट उत-, उतना है। उसके अलावा ये जो आगे का पार्ट है ये है थ्योरम नंबर सेवन। दोनों को मिलाकर के यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन बताना था। अब हो गया यकीन। क्वेश्चन नंबर टेन ए, इसकी बात कर रहा हूँ मैं। यहाँ से थ्योरम नंबर फोर आपसे पूछी गई थी जो मैंने आपको पढ़ाया था, क्लास फर्स्ट की लास्ट थ्योरम है। फिर इसमें एक जो थ्योरम है वो क्लास सेकंड की है और एक जो थ्योरम है वो क्लास थर्ड की है। जो क्लास सेकंड की है वो थ्योरम नंबर फाइव है और क्लास थर्ड जो है उसकी थ्योरम नंबर सेवन है। इसमें दोनों दो थ्योरम जो है आपसे पूछी गई है। तो बीस नंबर मैंने आपको बोला था कि यहाँ से बीस नंबर आपको कहीं नहीं जाने दूंगा, नहीं गए हैं। ठीक है, अब करता हूँ मैं बात जिसने डिसलाइक दिया था। एक क्लास रिकॉर्डेड थी जिसमें मैंने थंबनेल में आपको ये लिख देखा हुआ मिलेगा कि एक्स्ट्रा पार्ट आठ थ्योरम इंपॉर्टेंट करवाने के बाद में मैंने सोचा कि इसका और एडिशनल पार्ट जो है वो करवाया जाए। अगर कोई बच्चा थोड़ा बहुत भूल भी जाता है तो वो इसको जो है कनेक्ट कर सकता है। तो मैंने यहाँ से आपको एक्स्ट्रा पार्ट में पहला पार्ट जो है, दो पार्ट लगभग मैंने इसमें आपको तीन पार्ट करवाए थे, तो इसमें पहला पार्ट जो है, ठीक है, वो है ये। और पहले ही पार्ट से ये क्वेश्चन आया हुआ है जिसमें डिसलाइक मिला था ना, उसमें ही ये क्वेश्चन आया। वो रिकॉर्डेड थी, मैं मानता हूँ इस चीज़ को, ठीक है। मैंने आपको उसको मैं वेल डिफाइन करके नहीं बताया था, पर मैंने बताया था कि चीज़ें कैसे हुई हैं। कॉम्पैक्ट स्पेस की डेफिनेशन पूछी है, और ये मतलब ये दोनों, ये जो दस नंबर है ना, ये उस क्लास से हैं जो एक्स्ट्रा पार्ट वाला जो क्लास था अपने उससे हैं। अगर किसी बच्चे ने ये पढ़ भी लिया होगा ना तो दस नंबर ये और बीस नंबर ये, तीस नंबर हो गए आपके, ठीक है। ये मैंने नहीं करवाया था, ये जो है ये मैंने नहीं करवाया था, कहाँ गया ये वाला जो क्वेश्चन है, ये मैंने नहीं करवाया आपको, मैं मानता हूँ इस चीज़ को, ठीक है। अब बात करते हैं यूनिट फर्स्ट की, जिसकी आपको पीडीएफ प्रोवाइड करवाई गई थी, ठीक है। यहाँ पे ये देखो पार्ट बी, मैंने आपको यूनिट फर्स्ट में दो पीडीएफ प्रोवाइड दी थी। पीडीएफ सेकंड का सबसे लास्ट वाला क्वेश्चन है ये, पीडीएफ सेकंड का सबसे लास्ट वाला क्वेश्चन है, दोनों पार्ट हैं उसमें। ये जो पीडीएफ सेकंड है उसका लास्ट का, लास्ट की जो थ्योरम है, सबसे लास्ट की जो थ्योरम है वो यही है। दस नंबर हो गए, चालीस का पेपर हो गया आपका। अब आते हैं हंड्रेड में से हंड्रेड लेने के लिए।
मैंने आपको पीडीएफ प्रोवाइड करवाई थी, उसमें मैंने आपको आउटर मेजर सेट्स के बारे में नहीं बता पाया था मैं, ठीक है। ये मैं अपनी गलती समझता हूँ, हालांकि मुझे ये आपको प्रोवाइड करवाना था। हुआ क्या कि जैसे पीडीएफ जो है वो बन रही थी उस टाइम पर जो नोट्स थे उनके दोनों पेज, दो पेज जो, जो थे वो आपस में चिपक के निकल गए और वहीं पर ये दोनों के दोनों क्वेश्चन जो हैं फंसे के फंसे रह गए, ठीक है। वो मतलब चिपका हुआ था वो पेज, पता नहीं उसको मतलब करते टाइम में थोड़ा सा जब पेज को आगे निकाला जा रहा था नोट्स के तो वो चिपके रह गए आपस में दोनों, और वहाँ पर ये दोनों क्वेश्चन फंसे रह गए। तो मुझे इस चीज़ की बड़ी मतलब वो हो रही है, अभी गिल्टी फील हो रही है कि ऐसा कैसे हो सकता है बच्चों के साथ। तो ये मैं अपनी गलती मानता हूँ, बाकी मैं अपनी कोई गलती नहीं मानता हूँ। इसके बावजूद भी अगर आपको किसी को डिसलाइक देख जाना है तो यूनिट फोर्थ के सारे वीडियोज़ अभी तक खुले पड़े हैं, भर के भर के डिसलाइक जो है आप दे दीजिए, ठीक है। अभी के लिए इतना ही रखता हूँ। Thank you so much. Next preparation जो है अपनी स्टार्ट कर दीजिए, जो आपका डिफरेंशियल इक्वेशन वाला जो पेपर है उसके लिए। Thank you so much दोस्तों।